khana khane ke bad hume nind kyu aata hai? पोस्टमार्टम रात में क्यों नहीं किया जाता है? समंदर का पानी खारा क्यों होता है? और disc brake पे ये छेद क्यों बने होते हैं? जानने के लिए बने रहिए वीडियो के एंड तक। Number one, happy birthday to you. दोस्तों, ये सॉन्ग ने Guinness book of world record में अपनी जगह बनाई है। Guinness book of world record के अनुसार दुनिया के हर सौ में से अंठानवे बर्थडे में ये सॉन्ग गाया जाता है। और ये सॉन्ग दो अमेरिकी भाई बहन पेटी हिल और मिल्ड्रेड जे हिल ने 1893 में कंपोज किया था। नंबर टू, सैमसंग कंपनी ने सड़क सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ट्रक के पीछे एक बड़ा डिस्प्ले फिट किया है, जिस पर ट्रक के आगे का रोड साफ़ दिखाई देता है, जिससे पीछे वाले को पता चलता है कि रोड में ट्रैफ़िक कितना है। नंबर थ्री, डेनमार्क दुनिया का वो देश है जिसका राष्ट्रीय झंडा दुनिया का सबसे पुराना है। सन 1370 से डेनमार्क ने आज तक अपने राष्ट्रीय झंडे में कोई बदलाव नहीं किया है। मतलब डेनमार्क का झंडा 650 साल से भी ज़्यादा पुराना है। नंबर फोर, ये आपके जानकारी के लिए है दोस्तों, नोकिया एक फिनलैंड की कंपनी है, सैमसंग दक्षिण कोरिया की कंपनी और सोनी जापान की है और एप्पल एक अमेरिकी कंपनी है। नंबर फाइव, अक्सर कई सारे लोगों को खाना खाने के बाद नींद लगने लगता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि खाना खाने के बाद हमारे बॉडी में कैलिलेस्टोकिनिन, ग्लूकाजोन और एमाइलिन जैसे हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं, जो हमारे दिमाग को झपकी लेने के लिए सिग्नल भेजते हैं, जिसकी वजह से हमें आलस लगने लगता है और हम कुछ देर के लिए सो जाते हैं और उसी दौरान हमारा बॉडी उस खाने में से एनर्जी ऑब्जर्व कर लेता है। नंबर सिक्स, एक बार ऑस्ट्रेलिया के क्वांटस एयरवेज ने एक इंटरस्टेट उड़ने वाली फ़्लाइट को कुकिंग ऑयल से उड़ाया था। ये पॉसिबल हो पाया था क्योंकि उन्होंने फ़्लाइट के एक टैंक पे बायोफ्यूल भरवाया और बाकी के ऑयल टैंक में कुकिंग ऑयल डाल दिया। ये एक एक्सपेरिमेंट था दोस्तों, जो वाकई में फ़्लाइट लॉन्ग टाइम तक उड़ता रहा। Number seven, ice hotel of Sweden. ये एक ऐसा होटल है जो स्वीडन के बर्फीले गुफाओं को काट कर बनवाया गया है। ये दिखने में काफ़ी यूनिक और लग्जरियस है। इस होटल को 1990 में ओपन किया गया था और तब से हर साल दिसंबर टू अप्रैल इस होटल को बर्फ़ के क्रिस्टल से मरम्मत किया जाता है ताकि इस होटल की सुंदरता बनी रहे। नंबर एट, किसी व्यक्ति के फ़ोन खो जाने पर होने वाली चिंता उस चिंता के समान होती है जब कोई व्यक्ति अपने मौत के करीब होता है, यानी दोनों केसेस में इंसानों का स्टेट ऑफ़ माइंड सेम रहता है। नंबर नाइन, ये जो आप लोगों को चेन के जैसा कुछ दिख रहा है, ये रियल में एक पानी में चलने वाला शिप है। इसे जापान के डिज़ाइनर युसुहिरो सुजुकी ने बनवाई है। जब ये पानी में चलता है तो ऐसा लगता है कि जैसे वो पानी को खोल रहा है। नंबर टेन, अगर किसी भी व्यक्ति का एक्सीडेंटली मौत हो जाता है तो उसके मौत का रीजन एंड टाइम पता करने के लिए पोस्टमार्टम किया जाता है, लेकिन दिन में ही। रात के समय किसी भी बॉडी का पोस्टमार्टम नहीं किया जाता है, क्योंकि रात में ट्यूबलाइट या एलईडी बल्ब की रोशनी में चोट का रंग लाल के बजाय बैंगनी दिखता है और फॉरेंसिक साइंस में बैंगनी रंग के चोट का कोई डेफिनेशन नहीं है, इसलिए सूरज ढलने के बाद पोस्टमार्टम नहीं किया जाता है। नंबर इलेवन, होटल के बेडरूम में कर्टन से लेकर बेडशीट तक हर चीज़ सफ़ेद रंग का ही क्यों होता है? होटल के बेडरूम में सफ़ेद चादर बिछाने की सबसे अहम वजह तो यह है कि सफ़ेद रंग के संपर्क में आने से मन और दिमाग शांति महसूस करता है, जिससे तनाव में कमी आती है, जिससे आप स्ट्रेस फ्री होकर अपने वेकेशंस को एंजॉय कर सके। और साथ ही सफ़ेद चादरों को वॉश करते वक्त ब्लीचिंग पाउडर से डिस्कलर होने का कोई डर नहीं रहता है। नंबर ट्वेल्व, सऊदी अरेबिया एक ऐसा देश जो अपने कानून को कट्टर से मानता है। भले ही वहाँ की लड़कियाँ हवाई जहाज़ उड़ाती है, लेकिन उन्हें कार चलाना कानूनी तौर से सख्त मना है।
नंबर थर्टीन, रोजाना च्युइंगम चबाने से ब्रेन में हिपोकैम्पस का रक्त प्रवाह बढ़ जाता है और इसके साथ ही ब्रेन में ऑक्सीजन का सप्लाई भी बढ़ जाता है, जिसके कारण दिमाग के सेल्स एक्टिव रहते हैं और हमारी मेमोरी और ज्यादा स्ट्रांग होती है। नंबर फोर्टीन, क्या आपने कभी सोचा है कि समंदर का पानी खारा क्यों होता है? आमतौर पर नदी और झरनों के पानी में प्रकृति के अन्य कई पदार्थों से बने लवण घुलते हैं, लेकिन उनकी मात्रा कम होने की वजह से नदी का पानी हमें खारा नहीं लगता है। लेकिन समंदर करोड़ों सालों से ऐसे ही नदियों से नमक इकट्ठा कर रहा है, जिसके कारण सारा समंदर का पानी धीरे धीरे खारा हो गया। नंबर फिफ्टीन, अगर हम किसी कार से 95 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चांद की ओर जाना शुरू करेंगे तो हमें चांद पर पहुंचने में एक सौ अड़सठ दिन लगेंगे। नंबर सिक्सटीन, यह बात सुनकर आपको अजीब लगेगा शायद, लेकिन एक ही प्लेन के दो पायलटों को अलग अलग टाइप का खाना खाने दिया जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि किसी एक प्रकार के खाने से पायलट का तबीयत खराब हो तो दूसरा पायलट प्लेन को कंट्रोल कर सके। नंबर सेवनटीन, disc brake पर यह छेद क्यों बने होते हैं? अगर आप सोच रहे होंगे कि ये छेद ब्रेक को मजबूती से पकड़ में लाने के लिए बनवाई गई है तो आप गलत है। फैक्ट तो ये है, ब्रेक लगने की वजह से लोहे का डिस्क काफी गर्म हो जाता है और हीट की वजह से इसका शेप बेंड ना हो जाए, इसलिए इस पर छेद किया जाता है, जहाँ से अच्छी तरह से एयर पास हो सके और ये जल्द से जल्द ठंडा हो जाए। और दूसरा कारण ये भी है कि इन छेदों की वजह से डिस्क का वजन भी थोड़ा कम किया जाता है और इन छेदों की वजह से डिस्क पानी में ज्यादा देर गीला नहीं रहता है, जिसकी वजह से हमें एक अच्छी ब्रेकिंग सिस्टम मिलती है।